हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हरिओम राठौर और आप देख रहे हैं Rathore electric work center. तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आज का वीडियो दोस्तों टेबल फैन रिपेयर करने का है। यह टेबल फैन घूम नहीं रहा है। यह इसके कनेक्शन वायर हैं, यह इसकी सापट है। तो मैंने इस टेबल फैन की जाली और ब्लेड पहले से ही निकाल ली है। तो देखिए दोस्तों, इसकी सापट बहुत ही ज़्यादा प्ले है और इसके बासर भी टूट गए हैं। तो हम इसके स्क्रूओं को खोल लेते हैं और इसके स्टड बाहर निकाल लेते हैं। इस प्रकार हम टेबल फैन को ओपन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यह इसका रोटर है और यह इसका बुश है जिसका नंबर आठ सौ बयासी है। यह इसका बैक कवर का बुश है जिसका नंबर भी सेम ही रहता है आठ सौ बयासी। और यह इसकी बाइंडिंग है जिसकी चार स्लॉट हैं, कॉइल चार है, पिच एक से दो में एक बार, आर पी एम चौदह सौ चालीस रहते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसमें बुश लगाकर देख लिया है। अब हम इसमें आगे वाले कवर के बुश चेंज करेंगे। तो इस प्रकार हम सबसे पहले इसके स्क्रूओं को खोल लेते हैं। इसमें तीन स्क्रू रहते हैं जिस पर बुश के ऊपर एक लोहे की पत्ती लगी रहती है। यह बुश को दबाने का कार्य करती है। तो इस प्रकार हम बुश को बाहर निकाल लेते हैं। यह रुई का रिंग रहता है जो कि ख़राब हो जाने पर इसे भी बदला जाता है।
अब हम इसमें नया बुश ऐड करते हैं। अच्छी तरह बुश को सेट करने के बाद इस पर हम ऑयल डाल देते हैं ताकि हमारे बुश को नमी मिलती रहे। और अब हम इसके ऊपर यह लोहे की पत्ती लगाकर स्क्रूओं को अच्छी तरह टाइट कर देते हैं। तो इस प्रकार हम आगे वाले कवर का बुश चेंज कर देते हैं। अब हम बैक कवर का बुश चेंज करेंगे। यह बैक कवर है, यह इसकी बुश की पत्ती है। अब हम इस बुश को बाहर निकालेंगे। इस प्रकार इसमें भी रुई वाला रिंग रहता है। बुश लगाने के बाद अब हम इस रुई को अच्छी तरह ऑयल से भिगो देते हैं। अब हम इसके ऊपर इस लोहे की पत्ती से बुश को अच्छी तरह प्रेस कर देते हैं और स्क्रूओं को टाइट कर देते हैं। तो हमने बैक कवर का भी बुश चेंज कर दिया है। दोनों बुश बदलने के बाद अब हम इस रोटर को बैक कवर में सेट करते हैं। इस प्रकार हम रोटर को स्टेटर के बीच में डालकर घुमाकर देखते हैं तो यह अच्छी तरह घूमने लगा है। अब हम इसके स्टड को लगाकर ढिबरियों को अच्छी तरह टाइट कर देते हैं। और देखिए दोस्तों, हमारा रोटर अच्छी तरह वर्क करने लगा है और घूमने लगा है। तो इस प्रकार हम टेबल फैन के बुश आसानी से बदल सकते हैं। तो अब हम इसको सीरीज लैंप में चलाकर देखते हैं दोस्तों। तो स्विच को ऑन करते हैं और यह देखिए दोस्तों, बल्ब जलने लगा है सीरीज बोर्ड का और हमारा टेबल फैन भी घूमने लगा है, वर्क करने लगा है। यह देखिए दोस्तों।
अब हम इसको सीधा एसी लाइन में लगाकर देखते हैं। तो यह देखिए दोस्तों, मैंने पूरी तरह फैन को सेट कर लिया है। तो यह तो सीरीज लैंप में फैन चल रहा है, पर यह धीमा चल रहा है। अब हम इसको एसी में लगाकर चेक करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब इसकी स्पीड भी बढ़ गई है और यह अच्छी तरह वर्क करने लगा है, घूमने लगा है और हवा का प्रेशर भी अच्छा बन रहा है। तो इस प्रकार हम टेबल फैन के बुशों को आसानी से चेंज कर सकते हैं। वीडियो इतनी ही थी दोस्तों, अच्छी लगे तो लाइक करें, कोई प्रश्न हो तो कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।